Hey guys, welcome to last hope. मेरा नाम है नवीन शुक्ला और इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Lamellibranchia के बारे में। बट बिफोर we start मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें and press the bell icon.
Let's start Lamellibranchia. Lamellibranchia क्या है उसको हम देखेंगे। किंगडम इसकी एनिमेलिया है, फाइलम मोलास्का और क्लास Lamellibranchia, जिसके बारे में हम इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। इंट्रोडक्शन देखते हैं क्या है कि Lamellibranchia दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है, लैमली और ब्रैंकिया। लैमली मतलब होता है लीफ और ब्रैंकिया मीन्स होता है गिल्स। मीन्स एक ऐसा जानवर जिसका गिल्स लीफ जैसा पतला हो, लीफ जैसा हो, तो उसको हम बोलेंगे Lamellibranchia. मीन्स इस पर्टिकुलर जानवर में लीफ होगा, सॉरी गिल्स होगा लीफ जैसा, ठीक है। नेक्स्ट है, इसको प्लेसीपोडा भी बोलते हैं। प्लेसीपोडा भी दो ग्रीक वर्ड से ही बना है, प्लेसी और पोडा। प्लेसी मीन्स होता है एक्स और पोडा मीन्स होता है फुट। मीन्स इस जानवर का फुट जो होगा वो कुल्हाड़ी जैसा होगा, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, प्लेसीपोडा बोलते हैं। इसको बाईवाल्विया भी कहा जाता है। बाईवाल्विया इसलिए क्योंकि ये दो वाल्व से मिलकर बना हुआ होता है, टू वाल्व्स। देख रहे हैं, एक ऊपर का वाल्व है, एक नीचे का वाल्व है, और दो वाल्व से मिलकर बना है। That is why it is known as bivalvia. ये एक यूनिवर्सल जानवर है। यूनिवर्सल जानवर है मीन्स ये हर प्रकार के इन्वायरमेंट में मिलेगा, चाहे आप मरीन इन्वायरमेंट देखो, चाहे डेजर्ट इन्वायरमेंट देखो, मीन्स जहाँ भी देखो ना आपको ये मिल जाएगा। लैंड पे मिलेगा, वाटर में मिलेगा, लैंड वाटर दोनों में मिलेगा, आपको खेतों में मिल जाएगा। तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, Lamellibranchia को बोला जाता है एक universal animals. It possesses wide geological distribution. इसकी जो जियोलॉजिकल डिस्ट्रीब्यूशन है ये बहुत ही वाइड है, मीन्स बहुत ही एरियाज में ये मिलता है। नेक्स्ट मॉर्फोलॉजी की बात करूँ तो ये इन इक्विलेटरल है और इक्विवाल्व है। इक्विवाल्व मीन्स इसके दोनों वाल्व जो हैं वो सेम साइज़ के हैं। मीन्स आप कोई भी वाल्व इसका उठाओ तो आपको पता नहीं चलेगा कि आप कौन सा वाल्व इसका उठाए हो। मीन्स छोटा वाला बड़ा वाला ऐसा कुछ नहीं है इसमें, इसमें दोनों साइज सेम है। नेक्स्ट है इनइक्विलेटरल्स। इनइक्विलेटरल क्या होता है, आपको मैंने पहले बताया था कि एक आप जो मेरी लास्ट वीडियो देखे होंगे ब्रैकियोपोड्स, उसमें बताया था कि वो इक्विलेटरल था। इक्विलेटरल मतलब कि एक बीच से है, अगर जो भी फॉसिल्स है उसको बीच से आप कट कीजिएगा तो one part is the mirror image of the second part. तो यहाँ ऐसा नहीं होता है। इसको अगर आप बीचों बीच काटिएगा तो आपको क्या पता चलेगा कि first part is not the mirror image of the second parts. दूसरा क्या है, the valve is close by adductor muscles and open by ligament. आपको ब्रैकियोपोड के केस में याद होगा कि वहाँ वो ओपन होता था किसकी मदद से, डिडक्टर मसल की मदद से, बट यहाँ क्या है, यहाँ लिगामेंट है।
जिसको रेजेलियम भी कहते हैं, एडक्टर मसल वहाँ भी था बंद करने के लिए। There is no pedicle opening, इसमें क्या है, पेडिकल ओपनिंग नहीं है। लास्ट वीडियोस ब्रैकियोपोड्स में आपको क्या याद होगा कि ब्रैकियोपोड में अम्बो के ऊपर एक होल था, एक पोर्स था जिसको पेडिकल बोलते थे। तो इस पर्टिकुलर जानवर में, इस Lamellibranchia में हमको कोई पेडिकल ओपनिंग नहीं मिलेगी। मसल्स की बात करूँ तो मसल्स स्मॉल होता है एंटीरियर साइड में और बिग होता है पोस्टीरियर साइड में। दूसरा, size of Lamellibranchia varies from two millimetres to a giant size. आप जैसे ब्रैकियोपोड के केस में याद होगा कि ये टू मीटर से लेके प्रोडक्टस के साइज तक, जाइंट साइज तक गया था। इसके केस में भी सेम है, इसमें भी टू मिलीमीटर से लेके एक ह्यूज साइज तक जाता है, मीन्स ऑलमोस्ट 180 सेंटीमीटर तक इसकी लेंथ जाती है। नेक्स्ट अब उसका एक पिक्चर देख लेते हैं। तो पिक्चर में क्या दिया हुआ है, ये देखिए पोस्टेरियर एडक्टर मसल है और ये है एंटेरियर एडक्टर मसल। ऐसा क्यों? क्योंकि ये एंटेरियर साइड है, एंटेरियर साइड में जो मसल आया उसको एंटेरियर एडक्टर मसल बोलेंगे और जो पोस्टेरियर साइड में आया उसको पोस्टेरियर एडक्टर मसल कहेंगे। ठीक, नेक्स्ट ये है ऊपर में डॉर्सल है, नीचे में वेंट्रल है। ये जो लाइन है जिसके थ्रू ये दोनों मसल ज्वाइंट हुए हैं इसको बोलते हैं पेलियल लाइन, और ये जो कर्व इस जगह स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है उसको पेलियल साइनस कहते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए ये क्या है, अम्बो है, और भी वेरियस चीज़ें हैं, इसको हम वन बाय वन देखते जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, पेलियल लाइन पहले हम देखते हैं। तो पेलियल लाइन देखने से पहले हम क्या बताए थे कि दो मसल्स होते हैं, उसको हम पहले देख लेते हैं। क्या है, मसल इंप्रेशन। तो मसल इंप्रेशन क्या होता है कि कोई पहले मसल होता है और वो जब एनिमल डेड हो जाता है तो उस जगह मसल का इंप्रेशन पड़ जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, मसल इंप्रेशन बोलते हैं। ठीक, तो पेलियल लाइन क्या होता है, दो दो मसल्स जिस लाइन की मदद से ज्वाइंट होते हैं, एक लाइन होता है जो ज्वाइंट करता है दोनों मसल्स को, ऐसा दो मसल होगा और वो दोनों ऐसे ज्वाइंट होगा और जिस लाइन से ज्वाइंट होगा उसको पेलियल लाइन कहेंगे। पेलियल लाइन भी दो टाइप का होता है, एक स्मूथ होता है, दूसरा नॉच्ड होता है। ठीक है, नेक्स्ट जब मसल इंप्रेशन पढ़ रहे हैं तो मसल इंप्रेशन दो टाइप का होता है, एक मोनोमेरियन होता है, एक डाइमेरियन होता है। मोनोमेरियन मतलब सिंगल, वहाँ सिंगल इंप्रेशन होगा। ठीक, यहाँ देखिए पिक्चर में यहाँ दो है ना, ये है और एक ये है, तो उसके केस में क्या होगा, उसके केस में सिर्फ एक होगा और डाइमेरियन के केस में दो होता है, इस केस में जैसे दो था। अब डाइमेरियन भी क्या होता है कि दो टाइप का होता है, किस किस टाइप का होता है, मोनोमेरियन डाइमेरियन, उसका पिक्चर दिया हुआ है। देखिए ये डाइमेरियन का पिक्चर है, ये मोनोमेरियन का पिक्चर है। अब डाइमेरियन दो टाइप का, आइसोमायरियन और एनाइसोमायरियन। एनाइसोमायरियन और आइसोमेरियन समझ समझिए क्या है कि ये दोनों मसल्स जो हैं अगर सेम साइज़ के होंगे तो आइसोमेरियन बोलेंगे, और अगर दोनों दोनों अलग अलग साइज़ के हैं ना, इसमें इस पिक्चर में देख रहे होंगे दोनों अलग अलग साइज़ के हैं, तो ये एनाइसोमेरियन का टाइप है, ठीक है। अब लेयरिंग ऑफ सेल, सेल की लेयरिंग कैसी होती है, तो सेल की जो लेयरिंग है ना, ये कोई भी सेल आप उठाइए किसका, मोलास्का का, आप उसमें पाएंगे तीन लेयर होता है, तीन लेयर होता है। अब तीन लेयर कौन कौन होता है, तो एक आउटर लेयर, मिडिल लेयर और इनर लेयर। आउटर लेयर को बोलते हैं पेरियोस्ट्रेकम, मिडिल लेयर को ऑस्ट्रेकम और इनर लेयर को हाइपोस्ट्रेकम, ठीक। ऑर्नामेंटेशन की बात करूं तो ऑर्नामेंटेशन जैसे कि ब्रैकियोपोड के केस में हम लोग देखे थे, तो इसमें भी ऑर्नामेंटेशन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट उसी टाइप का बनता है, कॉन्सेंट्रिक, रेडिएटिंग, रेक्टिकुलेट, लाइकवाइज। तो कॉन्सेंट्रिक क्या होता है कि एक सेंटर होता है, उसके अलोंग क्या होता है, बहुत सारा सर्कल्स जैसा स्ट्रक्चर्स बनता है। इसमें पूरा सर्कल आपको नहीं दिखेगा, क्यों? क्योंकि ये इस टाइप से बन रहा होगा, तो इसके सेल के ऊपर सर्कल का कुछ पार्ट बनता हुआ दिखेगा और उस टाइप के हम फॉर्मेशन को, उस टाइप के स्ट्रक्चर को हम कॉन्सेंट्रिक स्ट्रक्चर बोलते हैं, और इसमें ऑर्नामेंटेशन जो होती है वो कॉन्सेंट्रिक होती है। नेक्स्ट रेडिएटिंग। रेडिएटिंग में क्या होता है कि एक पॉइंट है, उससे बहुत सारा लाइन क्या हो रहा है, रेडिएट कर रहा है। आप देख रहे होंगे इस पिक्चर में कि एक पॉइंट से बहुत सारा लाइन रेडिएट कर रहा है, ये रेडिएटिंग स्ट्रक्चर है, radiating type of ornamentation. Next है कॉन्सिलेट। कॉन्सिलेट में क्या होता है कि रेडिएटिंग और कॉन्सेंट्रिक लाइन दोनों होता है, मगर इसमें होता क्या है कि दोनों लाइन क्या होता है, at equal distance from one another, एक लाइन दूसरे लाइन से क्या है, इक्वल डिस्टेंस पे रहेगा, ठीक। और क्या है कि थोड़ा दूर दूर रहेगा, ठीक है। ये लाइन देख रहे हैं, इससे थोड़ा दूर है, तो ये कॉन्सिलेट टाइप है। मगर वही लाइन अगर पास पास हो जाएगा, ठीक, पास पास देख रहे हैं, बहुत पास पास है, बहुत क्लोज क्लोज है, रेडिएटिंग प्लस कॉन्सेंट्रिक लाइन दोनों बहुत पास पास है, तो इस टाइप के स्ट्रक्चर को रेक्टिकुलेट बोलते हैं। और इसमें सब जितना भी सेल है सब सेम साइज का नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है इम्ब्रिकेट। इम्ब्रिकेट में क्या है कि फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर्स बीच में बन रहा है। फोल्ड कौन है, वो सेवरॉन फोल्ड है, ठीक है। अगर आप टाइप्स ऑफ फोल्ड नहीं जानते हैं तो उसके लिए भी कमेंट कर दीजिए, हम उसके लिए एक वीडियो अलग से बना देंगे, ठीक। तो इसमें क्या है, सेवरन फोल्ड बनेगा, तो इस टाइप का स्ट्रक्चर्स बनता है अगर है सेल्स के ऊपर, तो इसको इम्ब्रिकेट टाइप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इम्ब्रिकेट टाइप। नेक्स्ट है क्रेनुलेटेड टाइप। क्रेनुलेटेड टाइप में भी फोल्ड बनेगा, बट ये क्या है, स्मूथ कर्व देख रहे हैं, स्मूथ कर्व बन रहा है इस टाइप का, इसीलिए इसको क्रेनुलेटेड टाइप बोलेंगे। नेक्स्ट है स्पाइनोज। स्पाइनोज में क्या है, स्पाइंस लाइक स्ट्रक्चर बनता है। स्पाइंस मतलब होता है कांटा, कांटा जैसा अगर स्ट्रक्चर बनता है सेल के ऊपर तो इसको बोलते हैं स्पाइनोज टाइप स्ट्रक्चर्स।
पीटेड, छोटा छोटा छेद देख रहे हैं, पीट मतलब होता है छेद, ठीक है। तो छोटा छोटा छेद जैसा स्ट्रक्चर अगर बन रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, या फिर छोटा छोटा दाना अगर बनेगा उसके ऊपर तो उसको बोलेंगे हम पीटेड स्ट्रक्चर्स। अब लिगामेंट की बात करूँ तो लिगामेंट क्या था? लिगामेंट एक ऐसा मसल था जो कि ये खोलने के लिए सेल को ओपन करने में मदद करता था, ठीक है। तो ये एक इलास्टिक रॉड या बैंड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो जनरली कॉन्कायोलिन सब्सटेंस से बना हुआ होता है। तो क्या है कि हिंज लाइन के ऊपर होता है, कहाँ होता है? हिंज लाइन के ऊपर होता है और इलास्टिक लाइक सब्सटेंस है, ठीक है। ये भी तीन टाइप का है, क्या है? एम्फीडेटिक, क्रॉसोडेंटिक और ऑफिस्टोडेंटिक है, ठीक है। एम्फीडेटिक क्या है कि when ligament extend above and along the hinge line, अगर लिगामेंट हिंज लाइन के अलोंग होगा या उसके ऊपर होगा या उसके पीछे होगा, तो मतलब कहीं भी मतलब उसे सटा हुआ होगा, अलोंग होगा, तो उसको बोलेंगे एम्फीडेटिक। अगर उसके क्या होगा, फ्रंट में होगा, उसके आगे होगा तो क्रॉसोडेंट बोलेंगे, और अगर उसके पीछे होगा, बिहाइंड में होगा, तो उसको बोलेंगे opisthodont. On the basis of structure ligament is of three type. Structures के बेसिस पे लिगामेंट भी तीन टाइप का होता है, एल्विनकुलर, मल्टीविनकुलर और पेरीविनकुलर। क्या होता है एल्विनकुलर में सिंगल रॉड लाइक स्ट्रैंड्स बनता है, सिंगल कोड लाइक स्ट्रैंड बनता है, देख रहे हैं सिंगल है तो एल्विनकुलर बोलेंगे। अगर यही बंडल्स बन जाएगा, मतलब बहुत सारा बैंड्स बनेगा, एक साथ आ जाएगा, बंडल्स ऑफ बैंड्स अगर साथ में आ जाएंगे, बंडल ऑफ स्ट्रैंड साथ में आ जाएंगे, तो हम उसको बोलेंगे मल्टीविनकुलर। क्या बोलेंगे? मल्टीविनकुलर। नेक्स्ट है पेरीविनकुलर। अगर हाफ सेमी हेमी सिलेंडर जानते हैं आप, हेमी मतलब होता है आधा, ठीक है, तो सिलेंडर का अगर आधा पार्ट अगर रहेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे पेरीविनकुलर। क्या बोलेंगे? पेरीविनकुलर। अब अम्बो की बात करूँ तो अम्बो क्या होता है? चोंच, बीक होता है ना, तो ये भी तीन टाइप का है, एक है मिडिल, उसके बाद है आपको पॉइंटिंग टुवर्ड एंटीरियर साइड, और एक है पॉइंटिंग टुवर्ड पोस्टेरियर साइड। तीनों को देखते हैं तो अम्बो अगर जब बीच में रहेगा, बीच में पॉइंट करेगा तो उसको बोलते हैं ऑर्थोगायर। ऑर्थोगायर देख रहे हैं पिक्चर में, इसका एग्जाम्पल है पेक्टिन आता है, which is which of the following is example of orthogyre, ठीक, तो पेक्टिन, पेक्टिन किसका एग्जाम्पल है? ऑर्थोगायर का है। नेक्स्ट है प्रोसोगायर। प्रोसोगायर में क्या होता है कि जो इसका अम्बो है वो एंटीरियर के साइड में पॉइंटेड रहता है। देखिए एंटीरियर है इस साइड में, तो एंटीरियर के साइड क्या है, मुड़ा हुआ है, उधर पॉइंट कर रहा है, तो उसको हम बोलेंगे प्रोसोगायर या प्रोसोक्लाइन, ठीक। उसका एग्जाम्पल है आर्का। क्या एग्जाम्पल है? आर्का। नेक्स्ट है ऑफिस्टोगायर। ऑफिस्टोगायर में क्या होता है कि जो इसका अम्बो होता है वो पोस्टीरियर साइड की तरफ मुड़ा हुआ होता है। ये देख रहे हैं पोस्टीरियर साइड, तो इधर इसका अम्बो मुड़ा हुआ है, that is why it is called opisthogyrous. इसका ट्राइगोनिया एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है? ट्राइगोनिया। अब गिल्स की बात करूं, गिल्स जो फिश में होता है तो ये क्या हेल्प क्या करता है, तो सांस लेने में मदद करता है, ठीक। ह्यूमन बींग्स नोज से रिस्पायरेशन करते हैं, बट ये एनिमल्स क्या करते हैं, गिल्स की मदद से रिस्पायर करते हैं, ठीक। तो ये जो एनिमल है इसमें भी बहुत सारे गिल्स प्रेजेंट हैं, मतलब बहुत सारे टाइप के गिल्स प्रेजेंट है, बहुत सारे नहीं, ठीक। तो अलग अलग टाइप है, तो फोर टाइप का गिल्स यहाँ हम डिस्कस कर रहे हैं। प्रोटोब्रैंकिया, प्रोटोब्रैंकिया किसको बोलते हैं? मोस्ट प्रिमिटिव टाइप है जिसमें short free and wide flat filament होता है। यहाँ देख रहे हैं ये छोटा छोटा फिलामेंट है, तो छोटा है, वाइड है और फ्लैट है। जब इस टाइप का फिलामेंट होता है तो इसको बोलते हैं प्रोटोब्रैंकिया। नेक्स्ट है फिलीब्रैंकिया। फिलीब्रैंकिया में क्या होता है, सिलेंड्रिकल लाइक फिलामेंट बनता है। देखिए ये सिलेंड्रिकल लाइक फिलामेंट बन रहा है जो कि डब्लू सेप्ट का होता है, डब्लू सेप्ट का, ठीक है। नेक्स्ट है you Lamellibranchia. You Lamellibranchia में भी सेम होता है, डब्लू सेप्ट का बनता है, सिलेंड्रिकल लाइक बनता है, मगर ये क्या है कि एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होता है। क्या होता है? इंटरकनेक्टेड होता है, आप देख रहे होंगे पिक्चर में। नेक्स्ट है सेप्टिब्रैंकिया। सेप्टिब्रैंकिया में क्या होता है कि मोर और लेस वास्कु वैस्कु सॉरी मस्कुलर या परफोरेटेड पोर्शन बनता है। परफोरेटेड मतलब छेद छेद, ठीक। इसमें बीच में देख रहे होंगे स्पेस है, जगह स्पेस है ना, तो परफोरेटेड पोर्शन होता है जो कि कैविटी को डिवाइड करता है डिस्टिंक्ट पार्ट में, ठीक है। नेक्स्ट डेंटेशन पैटर्न। डेंटेशन मतलब होता है, डेंटेशन मीन्स ये टीथ लाइक, टीथ को डिनोट कर रहा है। टीथ के बेसिस पे अलग अलग टाइप के हम यहाँ depending on the nature of the hinge and the nature of the type of teeth हम यहाँ अलग अलग टाइप्स के Lamellibranchia को डिस्कस कर रहे हैं। टाइप्स ऑफ Lamellibranchia ये भी है। <coughs> सॉरी। नेक्स्ट है taxodont. Taxodont, anomalodont, sthenodont, cyclodont, schizodont, desodont, अलग अलग टाइप दिया हुआ है। अगर इनका डेफिनेशन अगर आपको चाहिए तो आप हमके हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं आपको इनका नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाता है इसलिए मैं इसको यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसको NET से भी खोज सकते हैं, और अगर नहीं मिल रहा है तो आप हमको कमेंट कर दीजिए, हम इन सभी टाइप को डिस्कस कर देंगे वन बाय वन। ठीक, नेक्स्ट क्या है, इवोल्यूशनरी हिस्ट्री। इवोल्यूशनरी हिस्ट्री की बात करूं तो अर्ली Lamellibranchia ओरिजिनेटेड हुआ था मिडिल कैम्ब्रियन में।
Only five genera of Lamellibranchia were existed during Cambrian. Cambrian के टाइम में सिर्फ फाइव जेनरा एग्जिस्ट करता था, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है कि during the Ordovician great increase in the diversity of Bivalvia species. Bivalvia means Lamellibranchia. Lamellibranchia के स्पीसीज में बहुत सारा इंक्रीज हुआ था उसके डाइवर्सिटी में, मीन्स उसका टाइप बहुत बढ़ गया था, ठीक है। By the middle Paleozoic around 400 million years ago, जब मिडिल प्लेयोजोइक टाइम चल रहा था उस समय 12,000 फॉसिल्स स्पीसीज वेर रिकॉग्नाइज्ड। उस समय 12,000 फॉसिल स्पीसीज रिकॉग्नाइज्ड, मतलब उस समय का इतना स्पीसीज हम रिकॉग्नाइज करके रखे हैं, समझिए कितना ज़्यादा हो गया था, ठीक है। By the Permian Triassic extinctions event जो कि 250 मिलियन ईयर्स एगो हुआ था, पर्मियन ट्रायसिक एक्सटिंक्शन हुआ था ना, फाइव मास एक्सटिंक्शन हमारे हिस्ट्री में हो चुका है, ठीक है। तो उसमें एक था पर्मियन ट्रायसिक एक्सटिंक्शन, तो वो 250 मिलियन ईयर एगो हुआ था। तो उस समय क्या हुआ, bivalvia were undergoing a huge radiation लिख दिया हुआ, रिडक्शन ऑफ डाइवर्सिटी। उस समय इसकी डाइवर्सिटी बहुत कम हुई थी, मीन्स डाइवर्सिटी काफ़ी घट गई थी, मगर ये एनी हाउ सर्वाइव कर लिया उस समय में, ठीक है। शुरू शुरू तो इसको समझा जाता था कि ये एक एक्वेटिक एनिमल है, मगर बाद में पता चला कि ये हर टाइप के एनवायरनमेंट में आपको मिलेगा। आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.